रेफरेंस दिखाया था कुरान से शायद उसमें लिखा हुआ है कि अल्लाह ने जिसको हिदायत देनी थी उसको हिदायत दी है, बाकी जितने लोग बचे उनका क्या होगा ज़ैद भाई? जैसे अल्लाह जब खुद ही बता रहे हैं कि जिनको हिदायत देनी है वो हम चुन रखे हैं पहले से और बाकियों को नहीं मिलनी है, कुछ भी कर ले वो, तो फिर ये क्या सीन है? यही था पहला सवाल ये है, आप कंप्लीट कर लेंगे तो मैं दूसरा पूछ लूंगा।
जी ठीक। और सिवे और सनातन भाई, आप इस बारे में अगर देखोगे कुरान में कई सारी आयतें हैं। अल्लाह ताला ने सूरा 13 वर्स 27 सूरह राद में फरमाया कि यहदी इलैहि मन अनाब, अल्लाह उसे हिदायत देता है जो अल्लाह की तरफ पलटता है। अब किसे हिदायत देता है? ऐसा नहीं कि रैंडम रास्ते चलते किसी भी इंसान को हिदायत मिल गई, किसी को भी गुमराही मिल गई, अरे मुझे हिदायत मिल गई, अरे मुझे गुमराही मिल गई, ऐसा नहीं। वो हिदायत और गुमराही जो है कुछ चीजों पर बेस्ड है। अगर आप सूरह लैल पढ़े, फामा मन खाफा, जो फामा मन आता वत्तका वसद्दका बिल हुस्ना, जो आता जो देता है, खर्च करता है अल्लाह के रास्ते में, नेक कामों में, व आता वत्तका देता भी है, अल्लाह से डरता भी है, वसद्दका बिल हुस्ना सच्चाई को कंफर्म भी करता है, जो सच्चाई उसके सामने आती है उसको कबूल करता है, एक्सेप्ट करता है, उसको कंफर्म करता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया फसनुयस्सिरुहु लिल युसरा, हम उसके लिए जो भलाई का रास्ता है उसके लिए आसान कर देंगे। वामा मन जो जो बखीला, जो कंजूसी करे, हाँ, वस्तगना, अपने आप को बहुत बड़ा समझे, और कज़्ज़बा बिल हुस्ना, सच्चाई का इनकार करे, फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, हम उसके लिए बदबख्ती का रास्ता आसान कर देंगे। तो अब यहां कैसा है कि हिदायत और गुमराही जो है ना, इस्लाम कहता है कि ऊपर वाले के हाथ में, हमारे हाथ में नहीं है। हाँ, हमारे एक्शंस पे बेस्ड है कि हम अगर अच्छे काम करेंगे, उसकी तरफ पलटते हैं, हम हिदायत चाहते हैं तो अल्लाह हमें हिदायत देगा, और अगर हम गुमराही वाले गलत काम करेंगे तो फिर हमें वही चीज मिलेगी। अब जो इंसान अगर मान लो कोई डाउनवर्ड जाएगा स्लोप पर तो फिसल के नीचे ही जाने वाला है। हाँ, तो हमें समझना है कि हमारे एक्शंस पर अल्लाह ताला ने वैसा रखा है मामला, इट्स रिकॉम्पेंसेशन। अब इसके अंदर कोई ये भी सोच सकता है कि ऐसा क्यों है, अल्लाह के हाथ में क्यों है, हमारे हाथ में होना चाहिए ना, हिदायत देना गुमराही देना हमारे हाथ में होना चाहिए, ऐसा बाज लोग सोचते हैं। तो ऐसा भी नहीं है। क्यों मालूम है? हो सकता है कोई शख्स बहुत बुरा है, बुरे बुरे काम किया है, लेकिन एक दिन ऐसा आया जब उसके दिल में एहसास जाग गया, जब उसे एहसास हुआ मैं गलत कर रहा हूं, मुझे ये रास्ते पे नहीं चलना चाहिए। अब वो अभी तक गुमराही के लायक था, लेकिन इस पॉइंट पे आकर वो हिदायत के लायक बन गया। उसे खुद भी नहीं मालूम पड़ा कि वो कब हिदायत के लायक हो गया, अल्लाह को पता चल गया। अल्लाह को हर चीज पहले से पता है कि ये इस पॉइंट पे हिदायत के लायक हो जाएगा, और अल्लाह ताला ने उसको हिदायत दी क्योंकि वो ऐसा हो गया वो टाइम पर। उसी तरह कोई ऑपोजिट ऐसा भी हो सकता है जो फख्र कर रहा है, घमंड कर रहा है, गुरूर कर रहा है और अपने आप को बोल रहा है मैं गाइडेड हूं, अब एक टाइम है जो अल्लाह को पता है, अब ये टाइम पर ये जो उसका गुरूर है ना, ये गुमराही की वजह है उसकी, और यहाँ पे आके वो गुमराह होने वाला है। सही रास्ते पे चलते चलते ये पॉइंट पे आकर वो गुमराह हो जाएगा, उसके दिमाग में वो एरोगेंस घुस जाएगा। अब बात यह है कि हिदायत और गुमराही है ना, हमारे हाथ में इसलिए नहीं क्योंकि हम इम्परफेक्ट हैं, हमारे अंदर कमियां हैं, हमें मालूम ही नहीं पड़ता है कि कौन हिदायत के लायक है, कौन गुमराही के लायक है। लेकिन अल्लाह इंसाफ करता है, किसी पे जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। सूरा फोर फोर्टी कुरान में दिया है, किसी के साथ गलत नहीं करेगा। तो वो हिदायत और गुमराही देगा, जो हिदायत के लायक है उन्हें हिदायत देगा, जो गुमराही के लायक है उन्हें गुमराही देगा। अब आप अगर ऑब्जेक्शन लेना चाहते हो तो इस्लाम के अंदर जो बेसिस है ना हिदायत की, आप वो बेसिस का बोल सकते हो कि हाँ ये बेसिस में मैं नहीं मानता कि वो हिदायत के लायक है, वो आप आर्ग्यू कर सकते हो। लेकिन ये पॉइंट कि अल्लाह हिदायत देता है, गुमराही देता है, इसके अंदर क्लियर है कि उसी के हाथ में है। आप इस बारे में कुछ बोलना चाहते हैं?
जी भाई, अ, जैसे अ, अगर अ, एक नॉन मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, उसे सब चीज़ पता चल गया कि क्या है इस्लाम और इस्लाम के सारे जो भी अकीदे हैं वो पता लग गया उसको। उसके बाद भी अ, जैसे उसकी डेथ आने से पहले वो मुस्लिम ना बन सका किसी अ, कारण, मतलब एक्सेप्ट ना कर पाया, अपने रिलीजन छोड़ना किसी लिए आसान नहीं होता है, तो वो ना छोड़ पाया और फिर अ, मर गया। तो उसे चूंकि पता था इस्लाम के बारे में, क्योंकि एक वेस्ट से था, वेस्ट से कोई है आप ही की तरह अली दावा करके, तो उन्होंने ये बताया था कि जिनको नहीं पता है इस्लाम के बारे में बिल्कुल भी, उनका जजमेंट अल्लाह पाक खुद करेंगे on the day of judgment, ठीक है। पर जिनको हिद- जैसे इस्लाम के बारे में पता चल गया और पता रह के भी उन्होंने कबूल नहीं कर पाया इस अपनी जिंदगी में, तो उन्हें अ, जहन्नम में डाल दिया जाएगा।
जी
तो इस पे आप अ, कुछ कहेंगे तो बढ़िया रहेगा।
जी, आपने आंसर तो सही सुना कि देखिए क्या है कि जिनको पता ही नहीं चला जिंदगी भर में, उनको इस्लाम, ट्रू इस्लाम नहीं पता चला। हो सकता है मीडिया में सुना हो, एक ऐसा मजहब जो आतंकवाद सिखाता है, सुनते हैं, औरतों को दबाना, जुल्म करना सिखाता है। रियल इस्लाम उन्होंने नहीं सुना, गलत बातें सुनी इस्लाम के बारे में, रियल इस्लाम पता नहीं चला। उसका फैसला अल्लाह ताला करेंगे। लेकिन जिसको पता है, समझ में आया और फिर भी उसने इनकार किया तो उसकी बात अलग है। आपको कुरान में कई जगहों पे दिखेंगे, मिलेगा वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, उस दिन बदबख्ती है झुटलाने वालों के लिए। तो हक मिले तो झुटलाएगा कोई ना। कयामत के दिन जहन्नम के दरवाजे पर जहन्नम के दारोगा कहेंगे अलम यातिकुम नज़ीर, क्या तुम्हारे पास डराने वाले नहीं आए? तो वो कहेंगे कालू बला कद जाना नज़ीर, कहेंगे हाँ हमारे पास डराने वाले आए, फकज़्ज़बना, हमने उनको झुटला दिया, हमने उनको झुटला दिया। मैं आपको इसकी आयत बताता हूं। तो ये ये बात है कि आ, एक चीज वाज़े हो जाए, जैसे कुरान के अंदर क्या है, मिन बाद मा तबय्यना लहुल हुदा, हक वाज़े होने के बाद भी कोई इनकार करता है, उसकी बात है। अब जो आपका मेन सवाल जहां से स्टार्ट हुआ वो ये है कि कोई शख्स को अगर मरने से पहले मालूम पड़ता है कि मरने से पहले भी अगर उसने कबूल नहीं किया, आपने कहा, अगर उसको सही बात समझ में आ गई, आप खुद बोलो सेवियर भाई, कि ऊपर वाले के बारे में सही बात जो है, जो उसने भेजा अपने ट्रू मैसेंजर्स को भेजा, सारे पैगंबर को भेजा, लास्ट मैसेंजर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, जो सच्चे पैगाम को लेकर आए। किसी को अगर पैगाम सच्चा सही समझ में आ गया फिर भी उसने इनकार किया, उसको ये नहीं कहा गया था कि आ, उसको पहाड़ पे जा जाके जंगल में चले जाना है, सब चीज छोड़ देना है, जहां है वही रहे, बस वो दिल में सच्ची बात कबूल कर ले, सच्ची बात को जानकर इनकार ना करे, रिजेक्ट ना करे। वो कर सकता था आसानी से, ये चीज पॉसिबल थी उसके लिए, कम से कम दिल में एक्सेप्ट कर लेता और जुबान से कह देता, एक्सेप्ट कर लेता, उसको कोई डिक्लेरेशन भी करने की जरूरत नहीं, उसके ऊपर वाले के बीच की बात है, किसी और की इंसान की बात नहीं। यहां पे बात यह, अगर वो कर लेता और वो नहीं किया उसने, उसने सही बात जाना और इनकार किया, और इनकार करने में वजह क्या होती है? पैसा किसी की वजह होती है, किसी का नाम, शोहरत, इज्जत, ताकत, यही चीजें होती है। अब वो ऊपर वाले को खुश करना, उसने इंपॉर्टेंस उसको नहीं दी, तो फिर क्या उसको सजा नहीं मिलनी चाहिए कि जिसने तुम्हें सब चीज दी, पालनहार है तुम्हारा, माँ की कोख में थे आने से पहले से लेकर जमीन पे सारे इंतजामात, सारी चीज जो किसने किया, उसकी रियलिटी को जान करके तुमने उसके बारे उसको इनकार किया, तो ये तो बहुत गलत बात है। तो ये चीज का की सजा है। और सबसे बड़ी चीज ये है कि इम्तिहान छोटा होता है, रिजल्ट बहुत बड़ा होता है, जिंदगी भर चांस मिला, लेकिन उसने इनकार किया तो बचने का फिर बाद में कोई रास्ता नहीं है। इसीलिए किसी को समझने के बाद इनकार नहीं करना चाहिए। जिसको मैसेज नहीं मिला तो आपने सही सुना है, वो हदीस मैं कई बार बता चुका हूं तो फिर नहीं बता रहा हूं। ये आज के चार किस्म के लोग अल्लाह से आर्ग्यू करेंगे और फिर अल्लाह उनका फिर से एक इम्तिहान लेगा, और उनमें से जो लोग पास होंगे वो जन्नत जाएंगे, जो फेल होंगे वो जहन्नुम जाएंगे। तो ये एक जिक्र है कयामत के दिन, लेकिन वो इम्तिहान के बारे में भी समझना है कि वो इम्तिहान भी इस दुनिया की जिंदगी पे कनेक्टेड है, क्योंकि दुनिया में एक इंसान की आदतें होती है ना, बदलती नहीं है। कुछ लालची लोग होते हैं ना, उनको सही क्या गलत क्या में इंटरेस्ट नहीं होता है, सिर्फ स्वार्थ में इंटरेस्ट होता है, तो वो वैसा ही काम वहां पे भी करेंगे। और जो लोगों को सच्चाई में इंटरेस्ट है ना, वो उसको देख के कबूल करेंगे। हाँ जी, उम्मीद करता हूँ आपको जवाब मिला होगा।